दो, अगर दो वेरिएबल्स के बीच में पॉजिटिव वैल्यू है तो इसका मतलब वो हाईली कोरिलेटेड है, मतलब कि एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ जाएगा। कितने हमारे जो वन वाले हैं डिफॉल्ट करने वाले हैं और कितने हमारे नॉन डिफॉल्ट करने वाले हैं। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end A I M L based project लेके आया हूं। और इस project का टाइटल है credit card payment default predictor. जैसा कि आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, इस project के बारे में हम सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसका रियल वर्ल्ड यूज के सिनेरियो क्या है, उसके बाद जो है project का डेमो करेंगे, डेटा सेट के बारे में बात करेंगे, उसके बाद जुपिटर नोटबुक यानी कि मॉडल ट्रेनिंग और हमने कैसे जुपिटर नोटबुक लिखी है उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद जो है हमने जो बैकएंड बनाया है उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद एपीआई टेस्टिंग कैसे करी है पोस्टमैन के साथ और कैसे फ्रंट एंड के साथ इंटीग्रेट किया है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम इसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको ये project अपने किसी भी पर्पज जैसे कि personal learning, professional learning, college assignment या फाइनल ईयर सबमिशन, किसी भी रिक्वायरमेंट के लिए आपको ये चाहिए तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर अभी आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है, आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं and I can definitely help you with the project source code and the setup of the project on your machine. तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यूज केस के बारे में, यानी कि ये project की रिक्वायरमेंट क्या है या रियल वर्ल्ड में ये कहाँ पे यूज हो सकता है। ये project जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसका नाम है credit card payment default predictor. सबसे पहले मैं आपको एक यूज केस सिनारियो बता देता हूँ। जैसे कि रियल वर्ल्ड लाइफ में बहुत सारे लोग जो है credit card ले लेते हैं। credit card लेने के बाद जो है वो हर महीने उसको यूज करते हैं और कुछ टाइम के बाद बहुत बार ऐसा होता है कि या तो वो पे नहीं कर पाते हैं credit card का बिल, या फिर वो पे करना नहीं चाहते हैं, या फिर भूल जाते हैं, या किसी भी रीजन से वो डिफॉल्ट कर देते हैं। तो बेसिकली इससे क्या होता है कि इससे बैंक को जो है बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और ऐसे ही यूज के सिनेरियो को एड्रेस करने के लिए इस टाइप का project जो है बिल्कुल राइट फिट बैठता है, जो कि आपको बता देता है कि क्या कस्टमर जो है नेक्स्ट payment के ऊपर डिफॉल्ट करेगा कि नहीं करेगा, यानी कि नेक्स्ट credit card की payment जो होगी क्या उसके ऊपर कस्टमर डिफॉल्ट करेगा, यानी कि देगा या नहीं देगा बिल। तो ये एक्चुअल project उसी के ऊपर बेस्ड है। सो ये हमारा project का यूज के सिनेरियो था, रियल वर्ल्ड सिनेरियो। अब project की इंट्रोडक्शन के बाद हम इसके डेमो पर आ जाते हैं। जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये एक वेब ऐप है। जैसा कि ये एक वेब ऐप है, यहाँ से रनिंग है, यहाँ पे इसका बैकएंड रन हो रहा है और मैं अब इसका डेमो करने जा रहा हूँ। और इसके डेमो के लिए हमें कुछ डिटेल्स देनी होती हैं, जैसे कि यूज़र की डिटेल्स। इस यूज़र की डिटेल्स में क्या क्या सेक्शन है, basically education, age, marriage, gender और credit card limit. So basically कस्टमर की क्या एजुकेशन है, आप इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं। लेट से ग्रेजुएट है, यूनिवर्सिटी है या जो भी है। कस्टमर की क्या एज है, लेट से हम सेलेक्ट कर लेते हैं ट्वेंटी सिक्स। मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड और सिंगल या फिर कोई अदर्स, और जेंडर क्या है, मेल फीमेल, और उसकी क्रेडिट कार्ड लिमिट क्या है, सो लेट से टू थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, और हमने बोल दिया कि लेट से उसकी credit card limit two lakh है। और इसके बाद जो है हमारा नेक्स्ट सेक्शन है bill details for last six months. So last six months की हमें बिल डिटेल देनी है कि कितना कितना अमाउंट जो है आया है। सो बेसिकली लेट से हमारा बिल अमाउंट इस, इस करंट मंथ का एक एग्जांपल के लिए मैं कुछ भी डाल देता हूँ, जैसे कि मान लीजिए मैं डाल देता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड और दूसरे का मैं डाल देता हूँ, इसका भी मैं ट्वेंटी थाउजेंड डाल देता हूँ, इसका लेट से मैं फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड डाल देता हूँ, इसका मैं डाल देता हूँ ट्वेल्व हंड्रेड डाल, ट्वेल्व थाउजेंड डाल देता हूँ, इसका मैं वन थाउजेंड डाल देता हूँ, और इसका मैं लेट से कुछ भी आ, डाल देता हूँ one thousand two hundred thirty two. मैंने कुछ न्यूमेरिक वैल्यू दिए हैं, एक कुछ नंबर्स दिए हैं। उसके बाद ये बिल अमाउंट है हमारे दिस मंथ, मतलब कि करंट मंथ का, उससे पहले वाले मंथ का, उससे पह, उस दो महीने पहले उसका क्या है, लास्ट सिक्स मंथ की डिटेल है। उसके बाद repayment status, repayment status for last six month, मतलब कि इस मंथ के लिए पेड ड्यूली का मतलब है कि टाइम से उसने बिल पे कर दिया था, या फिर एक महीने बाद बिल पे किया था, दो महीने बाद, तीन महीने बाद, या कैसे पे किया था। तो लेट्स से मैं इसको बोल देता हूँ कि करंट मंथ वाला बिल इसने दो महीने बाद पे किया था, और लेट्स से इसका बोल देता हूँ एक महीने बाद पे किया था, इसका मैं बोल देता हूँ तीन महीने बाद पे किया था, इसका मैं बोल देता हूँ टाइम से पे कर दिया था, इसका भी लेट से कुछ भी बोल देता हूँ फोर मंथ बाद, और मैं इसका एट मंथ बाद बोल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो अमाउंट पे था, मतलब कि अमाउंट भी जब हम क्रेडिट कार्ड का बिल पे करते हैं तो हम हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम फुल पेमेंट कर दें या फिर उतनी पेमेंट कर दें कि जिससे हमारा क्रेडिट कार्ड ब्लॉक ना हो या आगे तक चलता रहे, और एक मिनिमम अमाउंट जो होता है। तो यहाँ पे हमें वो वाली डिटेल्स देनी है लास्ट सिक्स मंथ्स की। So let's say last six months के लिए मैं कुछ भी डाल देता हूँ, हंड्रेड डाल देता हूँ, वन अगेन वन हंड्रेड डाल देता हूँ, फिर से वन हंड्रेड डाल देता हूँ, लेट्स से वन थाउजेंड डाल देता हूँ। Amount paid for third month, third month is ठीक है, और लेट्स से फोर मंथ के लिए टेन डाल देता हूँ और फिफ्थ मंथ के लिए हंड्रेड डाल देता हूँ। सो ये मैंने सारी डिटेल्स जो है डाल दी हैं। सो बेसिकली इसमें तीन मेजर सेक्शन है, एक है यूजर डिटेल्स वाला, उसके बाद दूसरा है बिल डिटेल्स वाला, तीसरा है रीपेमेंट स्टेटस वाला, और जो है चौथा है हमारा रीपेमेंट का अमाउंट कितना था। ओके, सो ये सारी डिटेल्स डालने के बाद उसके बाद हमें कुछ नहीं करना, उसके बाद हमें प्रेडिक्ट डिफॉल्ट का जो बटन है इस पर क्लिक करना है। ये ये सारी डिटेल लेके बैकएंड के पास जाएगा, बैकएंड में जो हमारा मॉडल होस्टेड है इन डिटेल्स के according that model will tell us that कि ये कस्टमर, पर्टिकुलर कस्टमर हम नेक्स्ट पेमेंट के ऊपर डिफॉल्ट करेगा कि नहीं करेगा। तो लेट्स से मैंने इसके ऊपर प्रेडिक्ट डिफॉल्ट के ऊपर क्लिक कर दिया और नीचे मैं स्क्रॉल करता हूँ तो देखता हूँ कि yes, customer will default yes and the probability of default is 61%. So इस पर्टिकुलर सिनेरियो में जैसा कि देख पा रहे हैं कि इस ऐसे पर्टिकुलर सिनेरियो में जहाँ पे बिल उसका हर महीने बीस बीस हजार रुपये और रफली आ रहा है और जो कि वो कभी भी मतलब बीच में एक बार उसने बस टाइम से पे किया है, बाकी हमेशा हर मंथ उसका डिले हो रहा है। सो दैट मीन्स कि model has predicted it correctly कि इस महीने भी काफ़ी चांसेस है, सिक्सटी वन परसेंट चांसेस हैं कि this customer will default on the payment for this month. Okay, ये हमारा एक डिफ़ॉल्ट वाला सिनारियो होगा। एक मैं दूसरा सिनारियो आपको लेके दिखा देता हूँ, उसके लिए मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ सो that कि पेज रीसेट हो जाए। आप जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं मेरी आउटपुट जो थी वो भी चली गई है। अब मैं फिर से जो है यहाँ से मैं कुछ डिटेल्स डाल देता हूँ। लेट से मैं यहाँ से यहाँ पे मैंने credit card की लिमिट डाल दी है, लेट से ट्वेंटी थाउजेंड, लेट से मैं इसको टू लाख कर देता हूँ और एज में कर देता हूँ ट्वेंटी सेवन, मैरिड, इनमें से कोई भी एक रैंडम वैल्यू सेलेक्ट कर सकते हैं आप। Bill amount for this month is let say one two three zero, let say one two three zero again, and let say मैं ऐसे ही कुछ भी एक रैंडम वैल्यू ले रहा हूँ और let say one two three four, one two three four and let say one two three. मैंने कुछ भी ऐसे लास्ट सिक्स मंथ्स के लिए कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू ली ली हैं और लेट से मैं बोल लेता हूँ कि ये कस्टमर बहुत ही अच्छा है, हमेशा हर हमेशा हर टाइम पे बिल पे किया है उसने, pay duly pay duly pay duly, हमेशा उसने टाइम पे पे किया। एंड लेट से मैं यहाँ पे बोल देता हूँ कि उसने अमाउंट कितना कितना पे किया है, उसने अमाउंट लेट से जितना जितना अमाउंट था वो सारा पे कर दिया है। सो लेट से हमारा अमाउंट था one two three zero first month के लिए, वो भी उसने टाइम से पे कर दिया। दूसरा मंथ का वन टू थ्री जीरो था, तीसरे मंथ का तो one two one two three four था लेट से, और लेट से मैं बोल देता हूँ चौथे मंथ का वन टू थ्री फोर था, पाँचवें मंथ का वन टू थ्री था, one two one two three four था, पाँचवें मंथ का भी वन टू थ्री फोर था और लेट से सिक्स मंथ्स का था हमारा वन टू थ्री। सो मैंने जो है कुछ भी रैंडम नंबर्स लिए हैं just to segregate two different scenarios. एक सिनारियो वो कि जिसमें बहुत सारा कस्टमर का बिल है, वो टाइम से बिल पे नहीं कर रहा है, तो मॉडल उसमें कैसे प्रेडिक्ट करता है। एक कस्टमर ऐसा है कि जो कि हमेशा टाइम से बिल पे करता है, जो भी अमाउंट आता है उसको फुल पे कर देता है और लास्ट सिक्स मंथ्स की बिल्कुल जो है उसकी हिस्ट्री जो है बहुत सही है। तो मैं अगर देखता हूँ तो यहाँ पे मॉडल ने करेक्ट प्रेडिक्ट किया है कि कस्टमर will default और नो, कंसो मतलब कि नेक्स्ट पेमेंट के ऊपर भी ये वाला कस्टमर डिफॉल्ट नहीं करेगा, मतलब कि वो टाइम से बिल पे कर देगा। सो यहाँ पे भी मॉडल ने करेक्ट प्रेडिक्शन दिया है और फिर भी जो प्रो डिफॉल्ट की प्रोबेबिलिटी इसने बहुत कम बताई है कि सिर्फ 14 परसेंट चांसेस हैं कि वो कस्टमर जो है डिफॉल्ट कर सकता है, सो जो कि बहुत ही बेयर मिनिमम है। तो ये हमारा जो है डेमो हो गया है। तो इस डेमो के बाद हम जो है आ जाते हैं नेक्स्ट जो हमारा जो है डेटा सेट के बारे में हम बात कर लेते हैं। ये हमारा डेटा सेट है, ये एक सीएसवी फाइल है, ये मैंने कैगल से डाउनलोड किया है और इसमें ये सारे डिफरेंट पैरामीटर्स है। लिमिट बैलेंस जो कि मैंने अभी आपको बताया कि लिमिट बैलेंस मतलब कि उसकी क्रेडिट कार्ड लिमिट कितनी है, सेक्स क्या है मतलब कि उसका जेंडर क्या है, मेल है फीमेल है ये क्या है, एजुकेशन क्या है, ये सारी बहुत सारी ये सारी वैल्यूज जो है न्यूमेरिक में दे रखी हैं ऑलरेडी। तो इनकी कुछ मैपिंग है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सो एजुकेशन टू का मतलब है कि customer is university pass out. Okay, so ऐसे ही इनकी मैपिंग्स हैं। मैरिज की मैपिंग है, वन का मतलब है मैरिड, टू का मतलब है नॉट मैरिड, एज क्या है, pay zero, pay two three, pay three four five six, ये हमारी लास्ट सिक्स मंथ्स की पेमेंट है, uh, मतलब टाइम से पे किया है कि नहीं किया है। उसके बाद लास्ट सिक्स मंथ का ये बिल अमाउंट है। उसके बाद uh, ये जो है पेमेंट अमाउंट मतलब कि उसने जो पे किया है वो कितना पे किया है। और ये लास्ट कॉलम जो है हमारा डिफॉल्ट पेमेंट डॉट नेक्स्ट मतलब कि नेक्स्ट वाली पेमेंट में कस्टमर क्या करने वाला है, क्या वो टाइम से पे कर देगा या डिफॉल्ट करेगा या क्या है। सो ये हमारा डेटा सेट हो गया। डेटा सेट के बाद हम जो है मैंने यहाँ पे अपने इस विजुअल स्टूडियो कोड में पूरे प्रोजेक्ट के पूरे रूट फोल्डर को इंपोर्ट कर लिया है। और सबसे पहले हम बात करते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं हम जो है आ, हमारी जुपिटर नोटबुक के बारे में। तो जैसा आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये एक फोल्डर है जुपिटर नोटबुक का। यहाँ पे मेरी जुपिटर नोटबुक है जिसको मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। और अगर मैं आपको ये स्टार्टिंग से अगर मैं चेक करवाता हूँ तो यहाँ से शुरुआत करते हैं। ये जो है हमारा नेम है, बेसिकली उसका नेम है। उसके बाद जो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि बेसिकली हमें वो प्रेडिक्ट करना है कि next what is the likelihood of the credit card default payment. Okay, so starting से शुरू करते हैं। अगेन मैं आपको बता देता हूँ कि मैं एक क्विक कोड वॉक थ्रू करवा रहा हूँ कि कहाँ पे कैसे चीज़ों को किया है। एक एक word I am not going to cover, which is practically not possible. अगर मैं एक एक वर्ड कवर करूंगा तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी। एंड दूसरी चीज़ इसमें ये भी है कि uh, इसमें अगर आप इसको अंडरस्टैंडिंग के लिए, इस वीडियो को अगर अंडरस्टैंडिंग के लिए देख रहे हैं तो ये वीडियो इतना बेसिक अजम्पशन लेके चलती है कि आपको इन कॉन्सेप्ट्स का बाय डिफॉल्ट आपको पता होगा कि मशीन लर्निंग क्या होता है, मॉडल्स क्या होते हैं, डिफरेंट एल्गोरिथम्स जैसे कि decision trees, random forest, logistic regression, ये सारी चीज़ें, ये सारी एल्गोरिथम्स क्या होती हैं या कैसे काम करती हैं। तभी आप जो है चीज़ों को रिलेट कर पाओगे, तभी आप इन कॉन्सेप्ट्स को यूज करके एक पूरा complete end to end project बना पाओगे। सो, अगर आपको ये डिटेल्स जो है, ये कॉन्सेप्ट्स आपको नहीं पता है तो मैंने एक जो है पूरी मशीन लर्निंग की बिगनर से, बिल्कुल एब्सोल्यूट बिगनर से आ, एक आ, अच्छे एक्सपर्टीज लेवल तक, मशीन लर्निंग के एक्सपर्टीज लेवल तक पहुँचने के लिए पूरी एक प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वो प्लेलिस्ट देख सकते हैं। वो मेरे यूट्यूब चैनल में पूरी एक प्लेलिस्ट है, उसका लिंक जो है आपके इस अभी इस वीडियो में लेफ्ट या राइट में कहीं पे आपको जो है अपीयर हो जाएगा। तो आप अगर आपको नहीं पता है उन कॉन्सेप्ट के बारे में, आप वो चीज़ देखिए, उसके बाद ही आप पूरे प्रोजेक्ट को रिलेट कर पाओगे। तो सबसे पहले हमेशा की तरह यहाँ पे जो है जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज है उनको इंपोर्ट किया है। उसके बाद यहाँ से हमने डेटा को रीड किया है। रीड करने के बाद उसके सैंपल फाइव मतलब कि उसका हमने पाँच रोज को प्रिंट करवा के देखा है कि बेसिकली हमारा डेटा कैसा दिख रहा है। ओके, सो यहाँ पे हमारे there are variable that need to be converted to categories. So हमारे आ, कुछ वेरिएबल्स हैं बेसिकली, जैसे कि सेक्स एक कैटेगोरिकल वेरिएबल है, एजुकेशन, मैरिज, ये सारे जो हमारे कैटेगोरिकल वेरिएबल हैं हमें इनको कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो uh, जैसे कि यहाँ पे उस जहाँ पे वन का वन है उसका मतलब है मेल, टू है मतलब उसका मतलब है फीमेल। वन का मतलब एजुकेशन में अगर किसी रो में एजुकेशन में वन वैल्यू है उसका मतलब जो है यूजर ग्रेजुएट स्कूल है। अगर टू है तो यूनिवर्सिटी है, थ्री है तो हाई स्कूल है, फोर है तो अदर्स है, एंड बाकी की ऐसे ही बाकी के जैसे मैपिंग है वो बेसिकली यहाँ पे उस डेटा की जो है डिस्क्रिप्शन दे रखा है कि किस वैल्यू का क्या मतलब है, ठीक है। उसके बाद जो है हम यहाँ पे फीचर इंजीनियरिंग पे आ जाते हैं। सबसे पहले हमने जो ये हमारा जो कॉलम का नेम था इसको हमने रीनेम कर दिया है default payment dot next month. ये हमारा जो है टारगेट वेरिएबल है, इसको हमने रीनेम कर दिया डिफ़ॉल्ट के नाम से। उसको डिफ़ॉल्ट के नाम से वो करने के बाद हमने जो है डेटा की इन्फो प्रिंट करवाई, तो यहाँ पे हमने जो है वो सारी इन्फो आ गई है। ये हमारे कॉलम नेम है और कितनी नॉन नल वैल्यूज हैं, काउंट क्या है, डेटा टाइप क्या है, वो सारी डिटेल्स जो है बेसिकली डेटा के बारे में आ गई। उसके बाद जो है separating the features and the target, हमने डेटा को आ, मतलब आ, जो हमारा टारगेट वेरिएबल है उसको अलग कर लिया और फीचर्स को हमने अलग कर लिया। उसके बाद यहाँ पे हमने एजुकेशन में हमारी कुछ वैल्यूज जो हैं दो एक तीन चार पाँच छः जीरो, कुछ वैल्यूज जो हैं एक्स्ट्रा की हैं, मतलब कि आ, वो हमारे मतलब कि जैसे फोर फाइव सिक्स जो हैं उनका अदर्स है, अननोन है, सिक्स भी अननोन है। सो सिक्स अननोन है, फाइव अननोन है, दोनों ही अननोन है, तो हमारे लिए हम उनको जो है यूनिक वैल्यू ही कंसीडर करेंगे। मतलब कि उनको rather than keeping them as duplicate values, हम क्या करेंगे, हम उनको वहाँ से सारी सिर्फ यूनिक वैल्यूज उठा लेंगे, ठीक है। The categories are this, okay. और ये वाली values the categories four five six जो है इनको हम आ, इनको फोर फाइव सिक्स को हम ग्रुप करके एक एक क्लास में ग्रुप कर देंगे कि भाई फोर का मतलब भी फोर है, मतलब अदर्स है, फाइव अननोन है उसका मतलब भी हम अदर्स बोल रहे हैं, सिक्स अननोन है उसका मतलब भी हम अदर्स बोल रहे हैं। सो बेसिकली ये हमारी कुछ कुछ बेसिक टेक्निक्स होती हैं। सो यहाँ पे हमने उसको ही किया है। उसके बाद after grouping the education column has following category, तो आप देख पा रहे हैं हमारे पास सिर्फ चार कैटेगरीज हैं, दो एक तीन चार, और इन दो एक तीन चार की वैल्यूज हैं ये वाली। अगर मैंने यहाँ से दिखाऊं दो एक तीन चार की वैल्यूज हैं ये, ग्रेजुएट, यूनिवर्सिटी, हाई स्कूल या अदर्स, ठीक है। जो एक्स्ट्रा की वैल्यूज थी हमने हमने उन सबको एक में ही ग्रुप कर दिया। उसके बाद जो है हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद ऐसे ही हमने मैरिज के लिए किया है। मैरिज में भी हमारी जो एक ज़ीरो की एक्स्ट्रा कैटेगरी थी उसको भी हमने जो है आ, उसमें से भी यूनिक वैल्यू ले ली, उसको भी हमने कंबाइन कर दिया है और फिर हमारी यूनिक वैल्यू जो है वन टू थ्री हो गई, ज़ीरो को हमने थ्री में कंबाइन कर दिया। तो उसके बाद हमने एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस किया है, ये ईडीए होता है बेसिकली। ये आ, इसमें क्या होता है कि इस फ़ेज़ में हम लोग क्या है डेटा के बारे में पता करते हैं कि कैसा डेटा है, कौन कौन से वेरिएबल्स हैं, आपस में वेरिएबल्स का क्या रिलेशन है and so on so forth. ठीक है, यहाँ पे हमने आ, सबसे पहले हमने क्या किया है कि हमने प्रिंट करवा के देखा है कि हमारे पास दो क्लासेस हैं। यहाँ पे नॉन डिफ़ॉल्ट करने वाली मतलब कि जो डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे उसकी परसेंटेज है 77.9 और जो डिफ़ॉल्ट करेंगे उसकी परसेंटेज है 22.1 परसेंट। ओके, उसके बाद हमने डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स, इस डेटा का डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स निकाला है, मतलब कि आ, ये मतलब कि मीन क्या है, मोड क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल क्या है, फिफ्टी परसेंटाइल क्या है, सेवेंटी फाइव परसेंटाइल क्या है, हर कॉलम की ये सारी डिटेल जो है हमने यहाँ पे चेक करी है। उसके बाद जो है frequency of exploratory variables by default and non default credit card. So basically हमने फ्रीक्वेंसी के बेसिस पे डिफॉल्ट और नॉन डिफॉल्ट वाले को जो है प्रिंट करवाया है। सो जैसे कि यहाँ पे सेक्स के बेस, मतलब सेक्स एक हमारा वेरिएबल था, कॉलम नेम था बेसिकली। सो हमने उनकी फ्रीक्वेंसी प्रिंट करवाई है कि वन फीमेल कैटेगरी में कितने हमारे जो हैं बेसिकली डिफॉल्ट करने वाले हैं, यानी डिफॉल्ट मतलब धोखा देने वाले, मतलब कि हमें नेक्स्ट मंथ की पेमेंट नहीं करेंगे, मतलब बैंक को नेक्स्ट मंथ की पेमेंट नहीं करेंगे। उसके बाद ये वाले डिफॉल्ट वाले, मतलब कि सॉरी डिफॉल्ट ज़ीरो का मतलब डिफॉल्ट नहीं करेंगे, मतलब कि ये टाइम से आपको जो है बिल जो है फुल भर देंगे। ऐसे ही एजुकेशन के बेस पे फिर हमने जो उनकी प्रिंट करवाया, मैरिज के बेस के ऊपर, मतलब कि लेट से जिनकी एजुकेशन वन है उनमें कितने ऐसे हैं कि जो डिफॉल्ट नहीं करेंगे और कितने ऐसे हैं कि जो डिफॉल्ट करेंगे। ऐसे ही हमने जो है ये सारे डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस का पार्ट होते हैं, सारे कॉलम्स के लिए हमने इसको जो है प्रिंट करवाया। उसके बाद ओके, उसके बाद separate the limit balance on the default status. उसके बाद जो है हमने यहाँ पे इसको सेपरेट वो किया है, uh, यहाँ पे जो है लिमिट बैलेंस के लिए हमने वो किया है कि बेसिकली credit card की बैलेंस के लिमिट के बेस के ऊपर कितने डिफॉल्ट करने वाले हैं और कितने नॉन डिफॉल्ट करने वाले। ये सारी चीज़ें हम इसलिए करते हैं कि ताकि हम किसी तरीके के कुछ रिलेशंस निकाल पाएँ आपस में वेरिएबल्स में कि भाई कितनी एज वाले जनरली डिफॉल्ट करते हैं, या क्या वो शादीशुदा होते हैं, या क्या वो सिंगल होते हैं, या वो किस एजुकेशन लेवल वाले डिफ़ॉल्ट करते हैं, किस एजुकेशन वाले नहीं डिफ़ॉल्ट करते। तो डेटा आपको ये बहुत सारे पॉइंटर्स आपको बताता है और ये सारी चीज़ें हम डिस्क्रिप्टिव या डेटा को प्लॉट करके ग्राफ के थ्रू हम जो है इन चीज़ों के ऊपर बेसिकली कंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी हमने लिमिट बैलेंस के ऊपर जो है इसका हिस्टोग्राम निकाला है। उसके बाद जो है उसके बाद जो है हमने यहाँ पे उसका रीपेमेंट का स्टेटस का बॉक्स प्लॉट किया है। ये भी वही चीज़ है कि जो हम रीपेमेंट कर रहे हैं मतलब कि टाइम से पे कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उसके बेसिस पे हमने बॉक्स प्लॉट किया। और उसके बाद standardizing and plotting the data जैसे हम यहाँ पे देखेंगे तो हमारा डेटा है ना डिफरेंट स्केल्स के ऊपर है। जैसे ये वाला डेटा में सिर्फ़ दो ही वैल्यू है zero one zero two four five six और इस डेटा में थाउजेंड्स की वैल्यू है, इस डेटा में हंड्रेड्स की वैल्यू है, इस टाइप से, ठीक है? तो हमारा डेटा जो है डिफरेंट स्केल्स के ऊपर है। सो so, हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें आ, सारे को basically we need to kind of एक स्टैंडर्डाइजेशन फॉर्म करना पड़ेगा सो that कि फिर हम आ, हमारा वेरिएंस जो है सिमिलर सा रहे एक जैसा रहे है ना? सो, हमने यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन ऐसे किया है जो फीचर है माइनस फीचर का मीन डिवाइड बाय फीचर का स्टैंडर्ड डेविएशन सो हमारा ये एक स्टैंडर्डाइजेशन का फॉर्मूला है और इस फॉर्मूला को हमने सारे उनके ऊपर हमारे जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं उनके ऊपर लगाया और फिर हमने जो है फिर से दूसरे तरीके का प्लॉट किया वॉयलेंट प्लॉट किया है और जो कि ये यहाँ पे ऐसे दिख रहा है। ओके उसके बाद जो है हाँ उसके बाद जो हमने कोरिलेशन निकाला कोरिलेशन का मतलब जैसे मैं आपको बता रहा था correlation correlation matrix of all variable is shown in heat map below. The only feature with a notable positive correlation with the dependent variable is default um, default is repayment status during last month. मतलब कि ये है कि कोरिलेशन का मतलब पहले बता देता हूँ कि बेसिकली जो हम प्रेडिक्ट करना चाह रहे हैं जिस वेरिएबल को, उसका बाकी वेरिएबल्स के साथ क्या रिलेशन है। मतलब कि लेट्स से हमारा एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, इस वेरिएबल का और जो हम प्रेडिक्ट करना चाह रहे हैं ये वेरिएबल है, इनमें क्या रिलेशन है। क्या ऐसा तो नहीं है कि ये वेरिएबल बढ़ता है तो ये वैल्यू घट जाती है, या फिर ये घटता है तो ये बढ़ जाती है, या फिर ये दोनों सेम ही रहते हैं, या मतलब क्या एक्चुअल रिलेशन क्या है, वो हमें कोरिलेशन मैट्रिक्स के थ्रू या हीट मैप के थ्रू पता लगता है, वो हमने यहाँ पे प्लॉट किया। और इसमें हमने एक चीज जो नोट करी है वो ये है कि there is a positive correlation with the जो हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है डिफॉल्ट वाला, उसका है correl positive correlation repayment status during last month, मतलब लास्ट मंथ का जो बिल है वो टाइम पे बेसिकली कस्टमर ने पे किया है कि नहीं किया, उसमें और डिफॉल्ट करने में बहुत ही गहरा रिलेशनशिप है। मतलब कि अगर लास्ट मंथ वाला उसने टाइम पे किया है तो एक्सपेक्टेशन है कि भाई नेक्स्ट मंथ वाला भी टाइम पे दे देगा। अगर लास्ट मंथ वाला ही नहीं दिया तो फिर इस मंथ वाला कैसे, मतलब उसकी आ, ये डेटा वैसा रिलेशन बता रहा है कि उसके चांसेस कम होंगे। ओके, सो यहाँ पे हमने कोरिलेशन को प्रेडिक्ट किया है, कोरिलेशन को प्रिंट करवा रखा है और हर वैल्यू का एक मीनिंग होता है। पॉजिटिव दो, अगर दो वेरिएबल्स के बीच में पॉजिटिव वैल्यू है तो इसका मतलब वो हाईली कोरिलेटेड है, मतलब कि एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ जाएगा। और अगर दो वैल्यूज के दो वेरिएबल्स के बीच में नेगेटिव कोरिलेशन है तो मतलब उसका होगा कि एक बढ़े में नेगेटिव कोरिलेशन है तो मतलब उसका होगा कि एक बढ़ेगा तो दूसरा घट जाएगा। और अगर दोनों के बीच में कुछ ज़ीरो है मतलब वो कुछ है ही नहीं कोरिलेशन ही नहीं है तो वो एक दूसरे के इंडिपेंडेंट है, वो मतलब फिक्स है कि भाई तू बढ़ता रहे, घटता रहे, दूसरे वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। उसके बाद ये हमने ये वाली डिटेल्स जो मैंने बताया, इससे हमने एक वो जो वैल्यू एक पॉइंटर जो निकाला वो ये है कि लास्ट मंथ की पेमेंट का status is highly correlated with our target variable which is default ठीक है? उसके बाद जो है हाँ उसके बाद हमने एक एज एन एक्सपेरिमेंट पर्पज के लिए बता देता हूँ although this is not exclusively required for the purpose of this project हमने लीनियर रिग्रेशन का यूज़ करके डिफ़ॉल्ट और नॉन डिफ़ॉल्ट को सेग्रीगेट करने की कोशिश की है। सो, जो कि यहाँ पे डेटा देख पा रहे हैं कि आ, ये मेरी ऑरेंज लाइन जो है आ, बताती है डिफ़ॉल्ट वाली और ब्लू लाइन जो बताती है नॉन डिफ़ॉल्ट वाली। बट ये करेक्ट प्रेडिक्शन नहीं है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो आ, जो मेरी ये ब्लू लाइन है जो कि मेरी नॉन डिफ़ॉल्ट के हैं वो मेरे डिफ़ॉल्ट वाले जो सर्कल्स हैं उनके थ्रू से भी पास हो रही है। So which is not correct okay ये लीनियर रिग्रेशन का जैसे कि आप देख पा रहे हैं linear regression can not distinguish between default and non default okay so basically वो डिफ़ॉल्ट और नॉन डिफ़ॉल्ट के बीच में लीनियर रिग्रेशन नहीं बता सकता। This is not a regression problem this is a classification problem so इसलिए हम जो है इसको क्लासिफिकेशन वाली एल्गोरिथम्स के थ्रू जो है सोल्व करेंगे। ओके, इसके लिए हमने क्या कौन से क्लासिफिकेशन मॉडल यूज़ करे हैं वो अभी बताऊँगा। क्लासिफिकेशन मॉडल जो है पे जाने से पहले हमने जो है डेटा को ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में वो कर लिया है। डेटा को ट्रेन और टेस्ट स्प्लिट में दो चंक्स में डिवाइड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे स्टैंडर्डाइज जो हमारा स्टैंडर्डाइज एक हमारा जो नॉर्मल डेटा था विदाउट स्टैंडर्डाइजेशन वाला, एक मैंने जो अभी आपको बताया था कि हमने स्टैंडर्डाइजेशन लगाया था तो आ, वो स्टैंडर्डाइजेशन वाला डेटा है। तो हमने क्या किया कि दोनों दो डिफरेंट सेट बना लिए हैं स्टैंडर्डाइजेशन वाला का भी और नॉन स्टैंडर्डाइजेशन वाले का। चेक करने के लिए कि भाई कौन सा मॉडल मतलब कि स्टैंडर्डाइजेशन डेटा के साथ करेक्ट दे रहा है या नॉन स्टैंडर्डाइजेशन डेटा के साथ ही दे रहा है या क्या है। Machine learning is more about या ये machine learning deep learning is more about experimenting the things and finding out lots of relative results and rational values की भाई हमने ये एक्सपेरिमेंट किया तो उससे क्या निकला है। So machine learning is about that only okay so हमने uh, एक जो uh, हमारी जो क्लासिफिकेशन की जो uh, बहुत ही इंपॉर्टेंट एल्गोरिथम होती है डिसीज़न ट्री उसका हमने यूज़ किया डिसीज़न ट्री क्लासिफिकेशन का। हमने यहाँ पे पैरामीटर की जो है हमने पैरामीटर्स पास किए हैं। क्या क्या पैरामीटर्स लेता है? मैक्सिमम डेप्थ मतलब कि डिसीज़न ट्री की कितनी डेप्थ होनी चाहिए? मैक्सिमम फीचर्स हमने एक एरे लिस्ट ऑफ़ वैल्यूज़ यानी एरे ऑफ़ वैल्यूज़ ले लिया। मिनिमम सैंपल लिस्ट और इन सब में फिर हम मतलब ऐसा होता है कि हमें इनकी एक एक वैल्यू पास करनी होती है। लेकिन हम एक एक वैल्यू पास करने की बजाय हम एक सेट ऑफ़ वैल्यूज़ पास कर देंगे और बोल देंगे कि भाई इनमें से बेस्ट वैल्यू हमें बता दे कि इनमें से बेस्ट वैल्यू मेरे लिए कौन सी होगी। यानी कि मैक्स डेप्थ की इनमें से कौन सी बेस्ट वैल्यू मेरे लिए सही रहेगी जो कि मेरे लिए करेक्ट एक्यूरेसी लेके आ रही है। तो हमने क्या किया कि एक रेंज ले ली वैल्यूज की, instead of picking one value और फिर उसके वैल्यू, उस वैल्यू के बेस पे हम उसको ट्रेन करेंगे, टेस्ट करेंगे, फिर हम दूसरी वैल्यू उठाएँगे, फिर हम तीसरी वैल्यू उठाएँगे, उसकी कंपैरिजन में हमने एक लिस्ट ले ली। उसके बाद यहाँ पे डिसीजन ट्री मॉडल का ऑब्जेक्ट बनाया, यानी उसको इनिशियलाइज किया। उसके बाद फिर हमने रैंडम सर्च सीवी एक एल्गोरिथम होती है जो कि आपको बता देती है कि इन पैरामीटर्स में से आपके गिवन पैरामीटर स्पेस में से आपके लिए कौन से बेस्ट पैरामीटर्स होंगे, ठीक है। और कौन सा जो हमने जो इसमें ये सारी वैल्यू जाती है, हमारा मॉडल का ऑब्जेक्ट जाता है, जो पैरामीटर स्पेस जाता है, सीवी की वैल्यू जाती है और रैंडम स्टेट की वैल्यू जाती है। ये हमने दिया। उसके बाद ट्री डॉट फिट किया। उसके बाद हमने फिर हमने यहाँ से ट्यून्ड डिसीजन ट्री पैरामीटर्स हमने निकाल लिए। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मिनिमम सिंपल सैंपल लीफ की भी एक ही वैल्यू जाएगी, ऐसा नहीं कि पूरा ही एक रेंज चली जाएगी। तो अब इनमें से मुझे नहीं पता कि आ, कौन सी वैल्यू में मेरी सबसे अच्छी एक्यूरेसी आएगी। मेरे पास एक तरीका तो ये है कि मैं एक एक वैल्यू के साथ टेस्ट करता रहूँ और चेक करता रहूँ और नोट करता रहूँ कि भाई एक के साथ इतनी एक्यूरेसी आई है, दो के साथ इतनी एक्यूरेसी आई है। ऐसे तो बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन जाएँगे। रादर देन मेरे पास एक ये ऑलरेडी एक जो रैंडम सर्च सीवी जो है, ये एक एल्गोरिथम है, इसका यूज करके मैं निकाल लूंगा। तो मैंने निकाला कि इसने क्या बताया कि भाई अगर आप मिनिमम सैंपल लीफ की वैल्यू सिक्स लोगे, मैक्सिमम फीचर वैल्यू की वैल्यू फाइव लोगे, मैक्सिमम डेप्थ की वैल्यू फाइव लोगे और क्राइटेरिया की वैल्यू एंट्रोपी लोगे, तो आपका जो मॉडल जो बनता है वो आपके लिए बेस्ट एक्यूरेसी निकाल के देगा। सो, ठीक है, यहाँ पे हमने वो चीज निकाली और फिर हमने यही वैल्यू जो पास करके उस हमारे मॉडल को जो है हमने ट्रेन किया और फिर हमने यहाँ पे उसकी वैल्यूज निकाल ली। तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि प्रिसीजन, रिकॉल, एफ वन और सपोर्ट। तो बेसिकली हमारा क्या होता है कि क्लासिफिकेशन मॉडल्स में स्पेसिफिकली क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम से हमारी सिर्फ एक ही वैल्यू से एक्यूरेसी से काम नहीं चलता है, ठीक है, हाँ, और या प्रिसीजन से खोल प्रिसीजन से काम नहीं चलता या रिकॉल से काम नहीं चलता। अगर आपको इनकी नहीं पता है प्रिसीजन क्या है, रिकॉल क्या होता है, एक्यूरेसी क्या होती है, एफ वन स्कोर होता है, आई वुड सजेस्ट यू कि आप पहले इनके बारे में जानो, फिर समझो कि भाई प्रिसीजन का मतलब क्या होता है, रिकॉल का मतलब क्या होता है। बट मैं एक बॉटम लाइन यहाँ पे बता देता हूँ कि इन सब की वैल्यू अगर आपका मॉडल ऑलमोस्ट सिमिलर सी दे रहा है, दैट मीन्स कि आपका मॉडल करेक्टली ट्रेंड हुआ है और करेक्टली दे रहा है, करेक्टली ट्रेंड हुआ और करेक्टली वैल्यूज और रिजल्ट दे रहा है। अगर इनकी वैल्यूज में बहुत ज्यादा गैप है then there is something fishy, ठीक है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं ये मेरी प्रिसीजन की वैल्यूज हैं, प्रिसीजन, ये प्रिसीजन की, रिकॉल की, एफ वन स्कोर की, ये जीरो कैटेगरी के लिए, वन कैटेगरी के लिए, ये हमारी वेटेड एवरेज है, मतलब दोनों को मिला के, ठीक है, उसके बाद ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स को प्लॉट किया है, मतलब कि ये हमारे प्रेडिक्टेड वैल्यू लेबल है, ये हमारे ट्रूथ। कंफ्यूजन मैट्रिक्स में यह होता है कि जो डायगोनल पे वैल्यू होती है वो करेक्टली प्रेडिक्टेड होती है। दैट मीन्स कि ये चार हज़ार चार सौ ग्यारह और चार चार सौ सैंतीस ये वाली वैल्यू जो है मेरी, जैसे जहाँ पे मेरा माउस मूव कर रहा है, ये वाली और ये वाली वाली करेक्टली प्रेडिक्ट है, लेकिन मॉडल ने ये वाली इनकरेक्ट प्रेडिक्ट की है। दैट मीन्स कि यहाँ पे एक्चुअल में था तो डिफॉल्ट, लेकिन मॉडल ने उसको नॉन डिफॉल्ट प्रेडिक्ट कर दिया कुछ केसेस में। तभी हमारी, इसीलिए हमारी जो है 80 परसेंट की एक्यूरेसी है। दैट मीन्स कि 20 परसेंट की रफली 20 परसेंट के आसपास की वैल्यूज में हमारा कहीं पे रॉन्ग प्रेडिक्शंस आ रहे हैं। ठीक है, उसके बाद जो हमने दूसरा जो मॉडल ट्राई किया random forest क्लासीफायर होता है which is very similar to decision tree. Decision tree में ऐसा होता है कि आप एक ट्री ले रहे हो, random forest में ऐसा होता है कि आप मल्टीपल डिसीजन ट्रीज ले रहे हो और उनके बेसिस पे सिमिलर वही उसी तरीके से आप वैल्यू पास करते हो। और ये ऐसे ही मैंने यहाँ से आ, इस पैरामीटर स्पेस में से मैंने बेस्ट फीचर्स निकाल लिए कि भाई मैं अगर मेरे एन एस्टिमेटर की वैल्यू 200 होगी, मैक्स फीचर्स की वैल्यू 6 होगी, मैक्स डेप्थ की वैल्यू 5 होगी और क्राइटेरिया का वैल्यू अगर एंट्रोपी होगी, तो जो मेरा मॉडल बनेगा वो मेरे को सबसे करेक्ट रिजल्ट्स देगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मैंने उसको प्रेडिक्ट ट्रेन किया, प्रेडिक्ट किया और यहाँ पे मेरी जो है एक्यूरेसी और बाकी की डिटेल्स आ गई। ओके, आ, ये फिर मेरी कंफ्यूजन मैट्रिक्स आ गई। ठीक है, उसके बाद जो है मैंने मॉडल को जो है सेव कर लिया, जो मेरा ट्रेंड मॉडल था। हमने देखा कि random forest वाला मॉडल जो है हमारे हमें एक थोड़ी ज़्यादा एक्यूरेसी दे रहा है which is around 82 percent, थोड़ा 82 परसेंट से थोड़ी सी ज़्यादा है। आ, ये देखिए सॉरी 81 परसेंट के आसपास, 82 परसेंट बेसिकली। तो हमने इस वाले मॉडल को है जो है पिक कर लिया। ये हमारी हो गई जुपिटर नोटबुक की बात। अब हम आते हैं नेक्स्ट, हम आते हैं बैकएंड के ऊपर। बैकएंड का कोड ये है app dot P Y file, ज़्यादा कुछ है नहीं। उसके बाद जो मैंने अभी आपको बताया कि जो मॉडल हमने सेव कर लिया था, वो मॉडल सेव करने के बाद हमने यहाँ पे होस्ट कर दिया है एक रूट एक डायरेक्टरी मॉडल नाम की डायरेक्टरी बनाई और उसको यहाँ पे प्लेस कर दिया। उसके बाद फिर हम यहाँ पे जैसे ही हमारा Flask सर्वर स्टार्ट होता है या Flask का हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हम मॉडल को सबसे पहले लोड कर लेते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे हम डिफ़ॉल्ट यूआरएल के ऊपर यानी होम यूआरएल के ऊपर जो है हम index dot H T M L को लोड कर रहे हैं, यानी कि हम index dot H T M L को रेंडर कर रहे हैं और प्रेडिक्ट वाले स्लैश एंड पॉइंट के ऊपर, स्लैश प्रेडिक्ट वाले एंड पॉइंट के ऊपर जो है हम आ, ये वाला मेथड कॉल कर रहे हैं जो कि हमारे REST API एंड पॉइंट है। ओके, यहाँ से हम डेटा ले रहे हैं। लेट से हमारा फ्रंट एंड से डेटा आ गया पोस्ट रिक्वेस्ट के थ्रू और हमने डेटा यहाँ पे ले लिया और ये हमारे फीचर्स हैं, उन फीचर्स को हमने यहाँ पे डेटा में असाइन करवा दिया, उसको एरे बना के रीशेप करके उसको उस डेटा को हमने मॉडल को प्रेडिक्ट करने के लिए दे दिया और फिर मॉडल ने प्रेडिक्ट कर लिया, मॉडल ने प्रेडिक्ट किया। अगर हमारा प्रेडिक्शन का लेबल वन आया तो हमने उसको येस बोल दिया, प्रेडिक्शन का लेबल अदरवाइज हमने प्रेडिक्शन का लेबल हमने नो बोल दिया। और जो प्रोडिक्शन की क्या प्रोबेबिलिटी आई है उसको जेसनीफाई करके मतलब जेसन रिस्पॉन्स बना के हमने जो है एपीआई को वापस भेज दिया। अब मैं अगर आपको चेक करके दिखाऊं, अगर इसी एपीआई एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे कि ये मेरा जो यहाँ पे अगर मेरा यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा मैं अगर आपको स्क्रॉल करके दिखाऊं तो ये जो है मेरा यहाँ पे सर्वर रन हो रहा है, यहाँ पे ये देखो इस वाले यूआरएल पे सर्वर रन हो रहा है और ये मेरा स्लैश प्रेडिक्ट वाला जो है मेरा एपीआई एंड पॉइंट है। यहाँ पे मैंने उसको वो कर रखा है, ये मेरा सर्वर यूआरएल है इतना और ये मेरा एपीआई का एंड पॉइंट है, ठीक है। और क्योंकि ये पोस्ट रिक्वेस्ट है तो आप जैसे देखेंगे यहाँ पे मैंने पोस्ट को सेलेक्ट कर रखा है और उसकी बॉडी में ये सारी डिटेल्स जो भेज रखी जो कि मॉडल को चाहिए कि भाई लिमिट का balance, credit card limit balance कितना है, सेक्स क्या है, एजुकेशन क्या है, मैरिज क्या है, वो सारी वैल्यूज जो हैं मैंने यहाँ पे भेजी हैं। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं अपनी एपीआई को टेस्ट कर रहा हूँ। मुझे अपनी एपीआई को टेस्ट करने के लिए ये सारी वैल्यूज पोस्ट रिक्वेस्ट की फॉर्म में भेजनी है। मैं यहाँ से जैसे ही भेजूंगा तो यहाँ पे जो है मेरा बैकएंड पे हिट होगी एपीआई और जो है फिर मेरा जो रिस्पॉन्स आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो रिजल्ट जो है आ गया है, मतलब प्रेडिक्शन इस बेसिकली इन डेटा पॉइंट्स के लिए कस्टम सॉरी मॉडल ने प्रेडिक्ट किया है कि ये वाला कस्टमर जो है डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा क्योंकि इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, तीस परसेंट के आसपास की प्रोबेबिलिटी है। तो ऐसे हमने जो है अपनी एपीआई को टेस्ट कर लिया। एपीआई को टेस्ट करने के बाद जल्दी से हम आ जाते हैं फ्रंट एंड के कोड के ऊपर। फ्रंट एंड का कोड ये वाला है, आ, ये मेरा HTML का कोड है, ये मैं बहुत ज़्यादा कवर नहीं करूँगा। यहाँ पे सारा डिज़ाइन और वो सब जो आ, है वो सारे एलिमेंट्स हैं वो सब हैं। और इसमें यहाँ पर जो है जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे script dot script dot J S में जो है मेरा आ, ये मेरा स्टाइल्स वाला, ये मेरा CSS का कोड है। CSS का कोड भी मैं कवर नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ से JavaScript का कोड जो है कवर कर देता हूँ जल्दी से। तो जैसा आप देख पा रहे हैं ये मेरा फंक्शन प्रेडिक्ट है जो कि API end point slash predict को कॉल करेगा। उस एपीआई का मेथड पोस्ट है, यहाँ पे डिटेल्स और जेसन की फॉर्म में ये सारे डिटेल्स फिल कर देता है। सो फ्रंट एंड से जो भी वैल्यू आती है उनको रिस्पेक्टिवली असाइन करके एजुकेशन के लिए एजुकेशन में, एज के लिए एज में, इन सारे वेरिएबल्स में वैल्यू असाइन करके वो सेंड कर देता है और फिर रिस्पॉन्स का वेट करता है। देन रिस्पॉन्स को जेसन में कन्वर्ट करता है। जेसन में आने के बाद जो है जो भी हमारा जो रिस्पॉन्स आया उसको फिर हम डिस्प्ले कर देते हैं। बेसिकली इस वाले स्टेटस के लिए हम स्टेटस की वैल्यू कर देते हैं और प्रेडिक्शन की जो परसेंटेज है, प्रोबेबिलिटी है, उसको प्रोबेबिलिटी में वो डिस्प्ले कर देते हैं। ओके, और ये वाला जो मेरा फ्रंट एंड का कोड हो गया, ये मेरा JavaScript का कोड हो गया, यहाँ पे मेरा मॉडल हो गया, ये मेरा डेटा सेट हो गया, ये सारी चीज़ें कवर हो गई हैं और ये ऐसा मेरा जो है यूआई दिख रहा है, ठीक है।
यहाँ पे ऐसे फिर मेरा जो रिस्पॉन्स आ जाता है। मैंने आपको यहाँ पे दोनों चीज़ें कवर करके दिखा दी हैं कि कस्टमर डिफ़ॉल्ट करता है या नहीं डिफ़ॉल्ट करता, दोनों यूज केसेस आपको करके दिखा दिए हैं। आई थिंक uh, हमने सारी चीज़ों को कवर कर लिया है। And again guys, if you need this project for any of your requirements you can connect with me. मेरा नंबर जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और पिंड कमेंट्स में भी है। आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं and I can definitely help you with the project source code and the setup on your machine. Till the next video, bye bye, take care and thank you for watching.